डी एलेट के शिक्षार्थियों, आज मैं डॉक्टर ग्यानदियों मनीतर पाथी आपके साथ कुछ अन्य शैक्षिक संस्थाओं की चर्चा करूँगा अपनी पिशली बात चीत में हम लोगों ने CRT और CMAT के बारे में जाना था आज हम डायट, BRC और CRC की चर्चा करेंगे आप सब जानते हैं कि स्वाधीन भारत में शिक्षाई विकास को जानने और समझने के लिए जो पहला आयोग बना था उसका संबंध विश्विद्यालेओं से था जिसे हम डोक्टर राधा कृष्णन आयोग या विश्विद्याले आयोग कहते हैं 47 और 44 में चास का उसके बाद माध्यमिक शिक्षा आयोग का गठन हुआ और पहली बार 64-66 के कोठारी आयोग ने समपूर्णता में शिक्षा की जान्च की जिसके आधार पर 1968 की रास्त्रिय शिक्षाननीती बनी थी Sydney की रास्त्रिय शिक्षाननीती के बाद एक लंबा दोर चला जिसमें भात्य शिक्षा को अपना आकार ग्रहन करने का मौका मिला था 1986 वह काल है या वह समय है वह वर्स है, जब एक नई शिक्षानीती अपने नए रूप में हमारे सामने आती है तब हमने पहली बार यह जानने की कोशिस की थी कि शिक्षा की चुनोतियां क्या है और उसके आधार पर शुक्षा नीती क्या होगी और इसे क्रियानवाइन कैसे किया जाएगा 1886 की शुक्षा नीती ने एक द्रिश्ट का ठीक ठीक पालन सुनिष्चत कर सकते हैं 1986 की शिक्षा नीती ने एक जिलास्तरिया से संस्थान की परिकल्पना की थी जो जिलास्तर पर स्कूली शिक्षा का नित्रितों कर सके या उसे नित्रितों प्रदान कर सके 1986 के शिक्षा नीती के आधार पर डायट की स्थापना हुई और यते किया गया कि देश के हर प्रतिक जिले में एक डायट या जिला शिक्षा प्रशिक्षन संस्थान स्थापित किया जाएगा जिसके प्रारंभ में साथ महत्वपुर्ण विभाग रखे गए थे सेवा पूर्व अध्यापक शिक्षा विभाग कर्यानुभव विभाग जिला संसाधन इकाई जिसे तब DRU कहा जाता था सेवा कालीन विभाग पाठचरया सामग्री विकास और मुल्यांकर विभाग नियोजन योम प्रबंधन विभाग इन विभागों को अलग-अलग कारे आप अंटित किये गए थे अलग-अलग काम दिये गए थे आप सब को डायट आने जाने का शायद आउसर मिला होगा आपने देखा होगा कि डायट में यह सभी विभाग मिल जूल कर काम करते हैं और सब की चिंता में उस जिले की स्कूली शिक्षा को बहतर बनाना शामिल है जिले अस्तर पर जब भी किसी स्कूली शिक्षा में होना है उसको लागू करने के लिए तो एक जो चक्र है राजिस्तर से SCRT का, डायट का, BRC का और CRC का तो डायट जिले अस्तर पर अपने बाद प्रखंडस्तरिय संस्थान या खंडस्तरिय संस्थान BRC और उनके नीचे CRC से मिली हुई जानकारियों, सूचनाओं और फिटबैक को उपर की तरफ भी ले जाने का काम करता है यानि SCRT की तरफ भ अवश्यक्ताएं हैं, जो जरूरते हैं, उसे भी पूरा करता है, कहने का तात पर यह है कि यदि शिक्षकों को किसी खास विशय के किसी खास बिंद पर एक बड़ा समू है शिक्षकों का ऐसा उस जिले का जो महसूस कर रहा है कि हमारे बच्चे इस बात को ठीक से अभी नह समझ पा रहे हैं, इसके लिए हमें कोई नई रहनीती तलास नहीं होगी, तो वे अपनी समस्या डायट के साथ साजा कर सकते हैं और डायट उनकी इस शिक्षाई समस्या का समाधान करने की कोशिस करता है, कि जिले में यदि एक जैसी कोई समस्या उभर कर सामने आ रही है, त साथ डायट का जो एक महतोपुर्ण विभाग है, जहां नियोजन और प्रवंधन संबंधी कारे हैं, क्योंकि हमने जाना है कि राजिस्तर पर तो SCRT और CMAT दो संस्थाएं हैं, एक अकादमिक नेत्रितों के लिए, एक शैक्षिक प्रसासन के नेत्रितों के लिए, लेकिन जिले असर पर सिमेट की कोई ऐसी काई नहीं है, इसलिए यह कारे भी डायट को करना पड़ता है कि वह अपने जिले में कारे रत शैक्षिक प्रदाधिकारियों और विशेश करके, जो हमारे प्रधाना ध्यापक हैं, प्रधाना चाहरे हैं, उनका प्रशिक्षन करें ताकि इनके बीच में एक समन्वय बना रहे और हम उस जिले की सिक्षाई समस्या का समाधान करने में सक्षम हो सकें, ऐसी एक संस्था जो डायट के साथ साथ प्रखंड स्तर पर काम करती है, उसे हम प्रखंड संसाधन केंद्र के नाम से जानते हैं, आप सब को औसर मिल होगा प्रखंड संसाधन केंद्र में भी जाने का, और आपने महसूस किया होगा कि जो व्यवस्था है BRC की, वह एक प्रखंड में एक जिले में एक डायट है, वैसे ही एक खंड या प्रखंड में एक BRC या ब्लॉक रिसोर्स सेंटर होता है, जहां एक प्रखंड संसाधन केंद्र के समनवयक होंगे और कम से कम तीन विशेव इसे सग्गे रखने की या उनकी सेवा लेने की परिकल्पना की गई थी प्रारंब में यहां एक जानकारी की बात और भी है कि जो बी आर्सी और सी आर्सी का संगठन है वह वास्तों में DPEP की देन है या कहें कि उस समय की समझ है कि हमें जिल्यास्तर पर और के नीचे प्रखंड स्तर पर और संकुल स्तर पर भी ऐसे अकादमिक संस्थाओं की या संगठनों की जरूरत है तो बी आर्सी एक ऐसी जगह है जहां हम सिक्षाई पर इचर्चा छोटे स्तर पर कर सकते हैं सभी सिक्षक तो राजिस्तर पर या केंद्र के स्तर पर NCRT, SCRT, CMET तो नहीं जा सकते जिले में भी एक वारगी यदि उस जिले में दसजार प्रारंबिक विद्याले के शिक्षक हैं तो कोई काम दसजार लोगों के साथ या बारह जार लोगों के साथ एक साथ करना संभव नहीं होगा लेकिन प्रखंड में जब संख्यात कम होती है, शिक्षकों के हम एक साजी समझ बना सकते हैं, साथ बैठ के कोई नड़ने ले सकते हैं, तो बियारसी वास्तों में उस सैच्षिक वातावरन के निर्मान के लिए बनाये गया था, जिसमें हम शिक्षक और सिक्षा से जुड़े जरूरते हैं, उसको पूरा करने के रास्ते दला सकें, अब विशयवार जो प्रस्रिक्षन है, वो यहां से होता है, अब आप उपर से यदि देखना शुरू करें, तो प्रस्रिक्षन की जो चर्याएं या प्रस्रिक्षन का जो कारें, SCRT ने निर्धारित किया है, वो पूरे तौर पर हमारे BRC पर निर्धार करता है, क्योंकि आम तौर पर यह प्रस्रिक्षन जो क्त thrown, गयर आवासिय प्रस्रिक्षन चलते हैं, वे सब प्रकंदस्तर पर ही संचालित होता है, इनके साथ साथ जो BRC की सवयोगी संस्ताय एक तरह से जिसे हम संकुल, संसाधन के इंद्रिया, CRC कहते हैं, जो आम तोर पर आठ या दस स्कूलों को मिला कर एक CRC बनता है, यह एक CRC आठ या दस स्कूलों का एक तरफ से अकादमिक संकुल है, अकादमिक संकुल कहने का तातपर यह है कि इसमें कोई किसी का नितर तो करता नहीं है, बलके यह सब आपस में एक दूसरे के सहयोगी हैं. मिल बैठकर एक स्तर बनाते हुए, यदि मान लीजिए हम जमीन पर बैठकर बात करना जी से कहते हैं, तो सभी स्कूल के शिक्षा के एक साथ जमीन पर बैठकर अपनी जमीनी समस्याओं के समाधान के रास्ते तलास्ते हैं यहां इसकी संकल्पना जब की गई थी तो यही ध्यान में रखा गया था कि यहां सबसे करीब का सैक्षिक संगठन है स्कूल के अताई स्कूल में चलने वाली गतिविधियों का सबसे सही हाल यदी कहीं देखा जा सकता है तो वह CRC होगा यानि CRC अपने कम से कम इन आठ दस स्कूलों को मिला कर बना हुआ एक ऐसा केंद्र है जहां उसकी सैक्षिक समस्याएं न सिर्फ चर्चित होती है या चर्चा में आती हैं बलकि उनका समाधान भी डूड़ा जाता है जैसे कई ऐसे संकूल संसाधन केंद्र इस देश में है जहां एक दिन तो मिलते ही हैं सभी शिक्षक शिक्षकों की संख्या जिन संकूलों में जादा है वहाँ आप दो दिन मिलने का कारेकरम चल रहा है एक दिन को आधे शिक्षक और दूसरे दिन आधे शिक्षक आते हैं और वे अपनी समस्याओं का वहाँ आधान प्रदान करते हैं जैसे मान लिजे कि किसी थान विशेश पर शुन्य की समस्या सुन्य के अधारना समझाने में बड़ी समस्या आ रही है और बच्चे जो है वो शुन्य की अधारना तीसरी चौथी कक्षा में नहीं समझ पा रहे हैं मैं सिर्फ उधारन के लिए ये कह रहा हूँ तो ऐसे में हो सकता है कि उसी संकूल के किसी अन्य विद्याले में पढ़ाने वाले शिक्षक के पास ऐसी कोई तरकीव या तक्निक हो जिससे उन्होंने सुनी की अधारना अपने बच्चों को समझाई हो या उन तक पहुँचाने में सफलता पाई हो आम तोर पर आप देखेंगे कि हम पर अस्थानिय भाषाओं का जो हमारी सीखी हुई भाषाओं है उस पर प्रभाव पढ़ता है विशेश करके हिंदी जिसे हम हिंदी पट्टी कहते हैं वो अभी विविद्य रूपों में बोली जाती है एक ऐसा व्यक्ति जिसकी मातरी भाषा भोजपूरी हो वह तालवेश्व बोलने में कठिनाई का उनवाव करता है उसको तालवेश्व बोलने में कस्ट होता है इसलिए क्योंकि उसकी मातरी भाषा में तालवेश्व नहीं है ऐसे में यदि हम चाहते हैं कि भोजपूरी शेत्र में रहने वाले बच्चे प्रारंबर से ही तालवे श्वा को ठीक ठीक उच्चरित कर सकें उनका उच्चारण ठीक से कर सकें तो यह ऐसी छोटी छोटी बाते हैं जिसका हम समाधान संकुल पर वैठ कर निकाल सकते हैं हो सकता है कि उस भाशिक शेत्र में उस भाषाई शेत्र में यानि जहां बोजपूरी बोली जाती है उस शेत्र विशेस में ऐसे शिक्षक हों जिनके पास इस समस्या का कोई समाधान हो तो इसी छोटी छोटी शिक्षाई समस्या हैं जिनका समाधान हम मिल बाइट कर कर सकते हैं इसके लिए संकुल संसाधन केंदर की स्थापना की गई थी और वैसे यदि आप देखें तो विद समस्या का समाधान नहीं मिलता तो NCRT तक जा सकता है और इस तरह से स्कूल जो हमारी सबसे महतवपुर्णिक आई है उसका जुड़ाव इन सभी शायक्षिक संस्थाओं से संभव हो सकता है और हमारे जो शिक्षक इन विद्यालियों में काम करते हैं उनकी समस्याएं भी अधान हो यह सभी केंदर मिलकर संकूल संसाधन केंदर प्रखंड या खंड संसाधन केंदर और डायेट मिलकर कर सकते हैं तो आज की इस चर्चा में हम यह कह सकते हैं कि यह हमारी जो तीन संस्थाएं जो विशेश करके हमारे जिले हमारे प्रखंड और हमारे संकूल की और शिक्षा के लिए न सिर्फ जिम्यदार हैं बलकि इनका आपसी समन्वय यह निर्धारित कर पाता है कि हमारे विद्याले की या हमारे जिले के विद्याले की कक्षाई गतिविधिया कैसी चलेंगी हमारे विद्याले कितने प्रभावकारी ढंग से अध्यन अध्यापन का संचालन कर पाएंगे तो मुख्य रूप से इन अकादमिक संस्थाओं में आपसी समन्वय की अवशक्ता है हम जानते हैं कि आप सभी डियलेट के जो प्रशिक्षू है वो इन तीनों संस्थाओं में अभी न कभी आये जरूर होंगे और अब जब आप इन संस्थाओं के पास जाते हैं तो पेक्षा रहेगी कि डियलेट के प्रशिक्षू होने के नाते आप यदि कोई छोटा मोटा शोद करते हैं या इस तरह कि कोई भी यदि आपने कोई अच्छा था कोई टीलम ही बनाया और केंदरित करेंगे अपने आपको अपनी उन सिक्षाई समस्याओं पर जो जिन से हमारे स्कूलों में पढ़ाई लिखाई बाधित हो रही हैं जब हम प्रखंड में जाएं अब ध्यान में रखेगा इन संस्थाओं का निर्मान या विकास इसलिए नहीं किया गया था कि यहां सिर्फ आखणों का संकलन किया जाएगा हम आखणों का संकलन सिर्फ नहीं करते हम यदि इन केंद्रों पर आखणों का संकलन करते हैं तो उसका विश्लेशन करना निसकर्स निकालना और उसके आधार पर अपनी कक्षाई गतिविधियों को संयोजित करना हमारी जिम् फिर इस तरह के आकड़ा संकलन के लिए इन खेंद्रों का निर्मान नहीं किया गया था इसलिए यह ध्यान में रखना है कि यह संस्थाएं आकादमिक चरित्र रखती हैं इसलिए हम सब को इनके आकादमिक यहां आकर अपने शिक्षाई व्यवार बरकरार रखना चाहिए और शिक्षा के बेहतरी के लिए इन संस्थाओं को काम करते रहना चाहिए